आपकी स्किन पर प्रॉब्लम कोई भी हो, रीज़न सिर्फ एक है, हीट। हीट एक्सटर्नल हो या इंटरनल हो, आपकी स्किन को डैमेज कर सकती है। एक्सटर्नल आप सबको पता है, सन से जो यूवी रेज आती हैं वो आपकी स्किन को डैमेज करती हैं। आपकी स्किन पर पिगमेंटेशन हो सकता है, ब्रेकआउट्स हो सकता है, आपके पोर्स के साइज़ बड़े हो जाते हैं, जिसके लिए आपको सनस्क्रीन यूज़ करनी चाहिए। अब आप पूछेंगे इंटरनल हीट क्या है? आप सभी को पता है कि आपकी बॉडी हीट प्रोड्यूस करती है फूड डाइजेस्ट करने में। यदि आप फाइबर रिच फूड लेते हैं, लीफी वेजिटेबल्स लेते हैं, तो बहुत कम हीट में ही आपका फूड ईजिली डाइजेस्ट हो जाता है। लेकिन अगर आप प्रोटीन, कार्ब्स रिच डाइट लेते हैं या आप जंक फूड बहुत ज़्यादा लेते हैं तो बॉडी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करती है इसे डाइजेस्ट करने में। जब आपकी बॉडी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करती है तो इसका भी रिजल्ट आपकी स्किन पर डायरेक्टली दिखता है। आपकी स्किन पर ब्रेकआउट्स हो सकते हैं, आपके पोर्स के साइज़ बड़े हो सकते हैं, आपकी स्किन एक्सेस सीबम प्रोड्यूस करती है। टेंशन भी एक बहुत बड़ा रीज़न होता है इंटरनल बॉडी हीट का। जब भी आप स्ट्रेस में होते हैं या ड्यूरिंग पीरियड्स ऑल्सो आपके स्ट्रेस रिलेटेड हार्मोन्स एक्टिव हो जाते हैं, आपकी बॉडी ब्लोट करती है, आप फील कर सकते हैं कि आपकी बॉडी के अंदर हीट बहुत ज़्यादा हो गई है, जिस कारण आपके स्किन इश्यूज अपीयर हो जाते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कूलिंग फेस मसाज जेल, जिसे आप डेली अपने क्लीन फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। आपको डेली इसे मसाज करना है फॉर थ्री टू फोर मिनट्स और विद इन टू थ्री डेज ही आप देखेंगे कि आपकी स्किन काम हो रही है और धीरे-धीरे आपके स्किन के सारे इश्यूज खुद ही हील होने स्टार्ट हो जाएंगे। इस मसाज जेल को बनाने के लिए आपको चाहिए curd, aloe vera gel, cucumber juice and mint juice. सबसे पहले एक बाउल में आपको लेना है around half cup of curd. इसमें आपको ऐड करना है around three big spoons of cucumber juice, one big spoon of mint juice and सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे दो spoon of aloe vera gel. Curd rich होता है लैक्टिक एसिड में, ये आपकी स्किन से डेड स्किन सेल्स को रिमूव करता है, बहुत ही अच्छे से आपके स्किन को क्लेंस करता है और साथ ही साथ आपके स्किन को सॉफ्ट एंड सपल रखता है। mint juice रिच होता है नेचुरल सैलिसिलिक एसिड में, जो कि आपकी स्किन पर किसी भी तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो तो उसे काफ़ी जल्दी हील करता है। थर्ड हमने इसमें ऐड किया है cucumber juice, जो कि एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टीज़ में रिच होता है और साथ ही साथ आपकी स्किन को कूल डाउन करता है। और सबसे लास्ट में हमने इसमें ऐड किया है aloe vera जेल, जो कि नेचुरली आपकी स्किन को सूद करता है, सॉफ्ट रखता है और साथ ही साथ हाइड्रेटेड रखता है। इन सारे ही इंग्रेडिएंट्स को आपको एक ब्लेंडर की मदद से अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है। हमें एक वाटरी कंसिस्टेंसी चाहिए। यदि कंसिस्टेंसी थोड़ी सी आपको थिक लग रही है तो आप इसमें थोड़ी सी ग्रीन टी या थोड़ा सा cucumber juice या थोड़ा सा रोज़ वाटर भी मिक्स कर सकते हैं। फाइनली आपकी मसाज जेल रेडी है। इसे आपको एक क्लीन कंटेनर में स्टोर कर लेना है। अब आते हैं कि इसे यूज़ कैसे करना है।
इस फेस मसाज जेल को आपको डेली यूज़ करना है नाइट टाइम में आफ्टर क्लेंजिंग your face. यदि आपने मेकअप और सनस्क्रीन यूज़ किया है तो मेक श्योर करिए कि आप डबल फेस क्लेंजिंग करते हैं। सबसे पहले आपने अपने फेस को वाइप करना है विथ माइसेलर वाटर, ये सारे मेकअप और सनस्क्रीन को रिमूव करेगा। सेकंड, आप अपना कोई सा भी रेगुलर फेस क्लेंजर यूज़ कर सकते हैं। यदि आप homemade face cleanser use करना चाहते हैं तो आप ऊपर दी हुई लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। फाइनली अपने फेस को डबल क्लेंस करके आपको अच्छी तरह से पैट ड्राई कर लेना है। अब बारी आती है इस फेस मसाज जेल की। एक क्लीन कॉटन बॉल को इस सॉल्यूशन में डिप करके आपको अपने पूरे फेस पर, नेक पर इस लिक्विड को अप्लाई करना है। जेंटली अपने फेस को अच्छे से मसाज करिए। आपके पोर्स ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, जो कि डायरेक्टली माँ प्रकृति से आए हैं, उन्हें एब्जॉर्ब कर लेंगे। अगेन इसकी एक और लेयर अप्लाई करिए और अपने फेस को अच्छे से मसाज करिए। जैसा कि मैंने आपको बताया है, आप अपने इंडेक्स फिंगर को यूज़ कर सकते हैं। अपवर्ड मोशन में आपको अप्लाई करना है। सारे तरफ से, अपने चिन से, अपने नोज़ के अराउंड आपको अच्छी तरह से मसाज करना है। अपने फोरहेड को स्किप मत करिए, हर तरफ आपको अच्छी तरह से मसाज करनी है। अपने नेक को स्किप मत करिए, फेस और नेक पर इसे अच्छे से अप्लाई करिए। एक बार ये लेयर ड्राई हो जाए, अगेन आपको इसकी टू थ्री लेयर्स अप्लाई करनी है, मसाज करना है। Leave this solution for five minutes on your face और फिर आपको अपने फेस को रिंस कर लेना है विथ कोल्ड वाटर। फाइनली आपने रिंस करके अगेन अपने फेस को पैट ड्राई करके मेक श्योर कि आप तुरंत अपने फेस पर मॉइस्चराइज़र अप्लाई करें, ताकि जितने भी नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं उनका जो मॉइस्चर आपकी स्किन पे गया है आप उसे लॉक कर पाएँ। यदि आप चाहें तो आप गुड हाइलुरोनिक सीरम भी अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपके पास कुछ भी नहीं है तो मेक श्योर कि आप a layer of aloe vera gel अपने फेस पर अप्लाई करें। आपका ट्रीटमेंट यहाँ पर कंप्लीट होता है। आप इसे डेली यूज़ कर सकते हैं और तीन से चार दिनों में ही आपको विजिबल रिजल्ट्स नज़र आने लगेंगे। आपकी स्किन पर कोई भी प्रॉब्लम हो, डल स्किन हो, एक्ने हो, ब्रेकआउट्स हो, लार्ज पोर्स हो, ये सारे ही स्किन इश्यूज़ को सॉल्व करता है, क्योंकि ये आपकी स्किन की हीट को कम करता है, जिससे कि स्किन खुद ब खुद अपने आप को हील करना शुरू कर देती है।